अच्छा, ऐसे फर्स्ट पार्ट बन गया है, फोर्थ, ओके। क्वेश्चन था वर्क फंक्शन का वैल्यू था। क्वेश्चन तो सब लोग लिखे हुए हैं ना, दोबारा तो लिखने का रिक्वायरमेंट नहीं है। वर्क फंक्शन का वैल्यू था four point zero seven, four point four seven electron volt. आप लोग भी यही लिखे हैं ना?
Yes sir.
अच्छा, फोर पॉइंट, चलिए तो फोर पॉइंट एक ही बात है, जीरो सेवन लेकर ही काम कर लेते हैं। चलिए स्टूडेंट यहाँ देखिए, एक्चुअल में जो वर्क फंक्शन मेटल का दिया हुआ रहता है स्टूडेंट, तो मान लीजिए कि ये मेटल का जो वर्क फंक्शन दिया रहता है, ये उस टाइम का वर्क फंक्शन रहता है जिस टाइम पे वो न्यूट्रल फेज में है, राइट।
Yes sir.
अब अगर यहाँ से सही से इस क्वेश्चन का थीम पकड़िएगा तो यहाँ से अगर एक इलेक्ट्रॉन आउट कर देंगे तो इस पे एक इलेक्ट्रॉन को तो चार्ज आ जाएगा, यहाँ पे इस मेटल पे वन इलेक्ट्रॉन का पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ये राइट।
Yes sir.
उसी पॉजिटिव चार्ज को मैं ऐसे डिस्ट्रीब्यूट करके दिखा सकता हूँ। ऐसा तो आप लोग नहीं सोच लीजिएगा कि बहुत सारा यूनिट ऑफ पॉजिटिव चार्ज हो गया, ये दिखाने का एक तरीका होता है, करेक्ट। बट इसमें how much amount of positive charge, one unit positive charge. अब my principal question is that, क्योंकि यहाँ पे जितना आपको इलेक्ट्रॉन को मेटल से आउट करने में लगेगा, क्या उतना ही एनर्जी लगेगा या थोड़ा ज़्यादा लग जाएगा? सर अब तो चार्ज हो गया, पॉजिटिवली चार्ज, तो ज़्यादा कितना लगेगा? तो ये तो मेटल के, ये तो इसका फंडामेंटल वर्क फंक्शन है ही, साथ में एक्स्ट्रा कितना लगेगा सर? एक्स्ट्रा इसमें ई इंटू we लगेगा इलेक्ट्रॉन का चार्ज। तो एक्चुअल में इस it is very important to note that, मान लेते हैं कि किसी भी स्फीयर, एक मेरा आवाज़ नहीं आ रहा है, ए, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, ब्लूटूथ चार्ज हो रहा है, तब तक इससे काम चलाइए। तो अभी जा रहा है आवाज़? Okay okay. तो एक्चुअल में यहाँ से जब वन इलेक्ट्रॉन आउट होगा तो इसका ऑटोमेटिक जो वर्क फंक्शन रहेगा उतना ही अब एनर्जी खर्च नहीं करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा अब कितना एनर्जी खर्च करना पड़ेगा। अब जो इसका वर्क फंक्शन, ऐसे मान लीजिए इसका वर्क फंक्शन एक नया वर्क फंक्शन बन जाएगा जिसमें पुराने वाला तो ऐड करेंगे ही और साथ में
E
Q into V, E into V extra add करना पड़ेगा। जहां V क्या है, V is the potential develop of this sphere due to ejection of one electron, is it right?
Yes sir.
फिर से यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन आउट हो गया, तो वन इलेक्ट्रॉन आउट होने से अब तो इस पे अमाउंट ऑफ पॉजिटिव चार्ज और भी ज़्यादा हो जाएगा।
Yes sir.
तब यहाँ पे एक अलग पोटे-, वर्क फंक्शन हो जाएगा, और जो वर्क फंक्शन इससे भी ज़्यादा, जैसा ये वर्क फंक्शन एक वर्क फंक्शन के जैसा ही बिहेव करेगा। मेटल्स के अंदर से बाहर निकलने के लिए तो वही ओरिजिनल यही खर्च होगा, बट मुझे क्या चाहिए, यहाँ पे मेटल के सरफेस से इजेक्ट करना है, राइट, According to question.
Yes sir.
तो मेटल के सरफेस पे भी तो इसका मेटल के सरफेस से डिटैच करने के लिए एक्स्ट्रा एनर्जी खर्च करना पड़ रहा है, वजह आउट कर रहे हैं निगेटिव चार्ज को और आपका स्फेयर हो गया है पॉजिटिवली चार्ज, तो नहीं लगता फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा है स्फेयर पे।
Yes sir.
इसका मतलब है कि अल्टीमेटली इस प्रोसेस को होते हुए मान लेते हैं, मुझे नहीं पता है कि कितना इलेक्ट्रॉन आउट हो गया, मैं मा-, मान लेता हूँ लेट सपोज कि मैंने यहाँ तक आते हुए टोटल एन इलेक्ट्रॉन को माइनस कर चुका हूँ, total number of electron ejected equal to N. तो यहाँ पे टोटल पॉजिटिव चार्ज तो एन डेवलप हो जाए, N point N electron N unit positive charge develop हो जाएगा। तो Total positive charge equal to Q मान लेते हैं, और क्यू का वैल्यू कितना रहेगा, N into E, is it right.
Yes sir. Yes.
और इस, इसके वजह से इस स्फीयर का पोटेंशियल हो गया वी। तो अब जो फाइनल जो वर्क फंक्शन जो मेरा रहेगा, फाइनली जो वर्क फंक्शन मेरा रहेगा, अब यहाँ से, यहाँ से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहा है, और इजेक्ट, इजेक्ट करने के लिए who is responsible, photon, right.
Yes.
तो एक ऐसा मोमेंट आएगा जहाँ पे फोटोन का एनर्जी और इसका वैल्यू इक्वल हो जाएगा, और जहाँ पे इक्वल हो जाएगा उसके बाद वहाँ तक भी एडवर्स कर सकता है, उसके बाद there is no ejection of photo electron, correct.
अरे इले-, इलेक्ट्रॉन तो वन बाई वन इसको मान रहे हैं कि वो डिस्क्रीट मैनर में कि एक इलेक्ट्रॉन आउट हुआ, दो इलेक्ट्रॉन, समझाने के लिए, राइट। दैट्स वाई यहाँ पे मान लेते हैं कि फाइनल मेरा वर्क फंक्शन, जो फाइनल वर्क फंक्शन रहेगा और न्यूट्रल फेज का वर्क फंक्शन और plus extra amount of energy reject required equal to E and to V. तो सर आप ई, क्योंकि यहाँ से हम लोग इलेक्ट्रॉन के लिए ही तो वन वन बाई वन हम लोग हर ईच इलेक्ट्रॉन के लिए इमेजिन कर रहे हैं कि अब ए आउट होगा या नहीं होगा, ए आउट होगा या नहीं होगा, राइट। और हर क-, डिफरेंट डिफरेंट इलेक्ट्रॉन के लिए according to question different different work function बनते जा रहा है। इसलिए अभी तक जो आप वर्क फंक्शन सॉल्व कर रहे थे वो न्यूट्रल मेटल के लिए सॉल्व कर रहे थे, is it right? इसका मतलब एनर्जी ऑफ फोटोन जब तक greater than equal to five plus E V रहेगा, यहाँ पे भी क्या है, ये वैल्यू क्या है, ये वैल्यू है extra energy required for electron for detach from the surface due to attraction of by the surface, क्योंकि सरफेस हो रहा है मेरा पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन है नेगेटिव चार्ज पार्टिकल, राइट। तो उसके वजह से जो मुझे एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है उसके ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन को ब्रेक करने के लिए, वो मेरा a amount of energy, right. और मेरा एनर्जी ऑफ फोटोन दिया हुआ है, यस वेवलेंथ दिया हुआ, तो यहाँ से एनर्जी निकल जाएगा ना। इसका मतलब है H C by lambda greater than equal to five plus E V, then H C by lambda equal to five plus E V, is it right? मैं एट फर्स्ट जहां पे जाकर मेरा स्टॉप हो जाएगा, तो E into V equal to one two four two E V by one forty E V N M by one forty N M, N M और एन एम आपस में कैंसिल आउट, अब minus five, one four, one two four two divide by one four zero कीजिए, कितना आता है देखिए तो eight point eight E V और minus four point zero seven E V कितना आया?
Four point four point seven three E V, E और ई कैंसिल हो जाएगा। इसका मतलब है कि up to what potential this sphere, this metallic sphere should be charged so that there is no up to what maximum potential. तो this is the maximum potential, okay student. Inequality से भी उल्टा कीजिएगा तो मैक्सिमम वैल्यू ही मिल रहा है, करेक्ट।
Yes sir.
इसका मतलब है कि ये वैल्यू कितना हो जाएगा, 4.73 वोल्ट, इज इट राइट। अरे पोटेंशियल स्फीयर का डेवलप किसके वजह से हुआ, तो सर और मेरा कौन सा कॉपर स्फीयर है ना, तो इलेक्ट्रोस्टेट में जहाँ पे चार्ज रेस्ट में रहता है तो वहाँ पे नेट चार्ज उसके सरफेस पे रहता है, करेक्ट।
Yes sir.
और क्या रेडियस में मेंशन किया था,
हाँ।
रेडियस मेंशन किया, किया होगा आर।
कैपिटल कैपिटल।
तो मान लेते हैं कि इस पे इसका, इस पे charge total due to action of electron total positive charge Q हुआ है, तो क्या लिख सकते हैं Q by four pi epsilon naught R equal to V. अभी तो पता है ना आपको,
Yes sir.
तो क्या यहाँ से क्यू नहीं निकाल पाएँगे आप लोग, V into four pi epsilon naught R into V, यहाँ से क्यू निकल गया। और according to quantization of charge क्या इस क्यू के लिए हम लोग बोल सकते हैं तो एन इंटू ई, जहाँ ए पे एन है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, आई ई है चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, तो मतलब चार्ज ऑफ वन प्रोटॉन।
चार Yes sir.
तो क्या यहाँ से हम लोग एन निकाल पाएँगे, four pi epsilon naught R into V, then N equal to four pi epsilon naught R V by E. और ई का वैल्यू पता है one point six seven into ten to minus nineteen coulomb, यहाँ से निकाल लीजिए स्टूडेंट, तो ए था। सबको समझ में आ गया है।
Yes sir.
तो स्टूडेंट अगर क्वेश्चन समझ में आ गया है तो हाथों हाथ क्वेश्चन नंबर 12 वर्कआउट का बना लीजिए सब लोग। पेज नंबर है 362, पेज नंबर इज 362। देखिए तो क्या डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है या सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन ही है?
तो इसको एक बार साथ में बना ही लीजिए। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, ट्वेल्व ना?
Yes sir.
तो नहीं था कि एक क्वेश्चन देखिए, एक क्वेश्चन था इरोडोव का 275, मतलब वो पहले चैप्टर वाइज था, चैप्टर पाँच का 275। तो इन जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है वो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि इरोडोव से इन्फ्लुएंस है, बिल्कुल सिमिलर टाइप, सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है।
Yes sir.
एक क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लिखकर थोड़ा जगह एक पैराग्राफ छोड़ दीजिए या एक पेज। क्या इस क्वेश्चन को आप लोग से बन जाएगा? हिंट तो दे दिए कैसे सोचना है।
Yes sir.
देखिए, चलिए अब लिखिए student, problem related to momentum of photon, heading बनाइएगा, problem related to momentum of photon. चलिए यहाँ देखिएगा, energy of photon equal to what, H C by lambda, correct,
Yes sir.
ठीक है ना।
और अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन थ्योरी क्या एनर्जी ऑफ पार्टिकल को हम लोग एम सी स्क्वायर बोल सकते हैं? अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन थ्योरी किसी पार्टिकल का ओवरऑल रिलेटिविस्टिक एनर्जी, राइट, ठीक है।
Yes sir.
<clears throat> चलिए यहाँ तक समझ में आया कि energy of photon equal to H C by lambda लिख सकते हैं। ओके, और m equal to m naught divided by 1 minus v by c का होल स्क्वायर, ये भी तो एक रिलेटिविटी में फार्मूला है। इसका मतलब है कि mass of any particle can vary with speed, speed,
Yes sir.
लेकिन if speed is very very less like 10 metre 20 metre, metre per second, 100 metre per second, तो ये value almost tending to zero हो जाता है, करेक्ट। और यहाँ पे इसको हम लोग बोलते हैं रेस्ट मास। क्या बोलते हैं एवरीवन? रेस्ट मास, ठीक है। हो गया। हेलो स्टूडेंट,
नहीं होगा।
एक मिनट, एक मिनट।
Yes. Yes, sir.
हम्म, अभी आवाज़ आ रही है? अभी आवाज़ आ रहा है? ओके। तो इस इक्वेशन से क्या हम लोग m naught equal to m root over 1 minus v by c का होल स्क्वायर लिख सकते हैं?
और if v equal to c हो गया, if v equal to c, तो एम नॉट का वैल्यू कितना? Zero, is it right? अगर v का वैल्यू c के बराबर हो जाएगा तो यहाँ पे एम नॉट, एम नॉट क्या है? Mass of the particle when it is in rest, जिसको बोलते हैं रेस्ट मास, जिसको क्या बोलते हैं? रेस्ट मास, करेक्ट। इसका मतलब यहाँ से आपने क्या सीखा आज के बाद, any particle moving with a speed of light, then rest mass of that particle must be equal to zero according to this equation, right? लिख लीजिए, if any particle moving with a speed of light, if any particle moving with a speed of light, if any particle moving with a speed of light, then rest mass of that particle must be equal to zero. देखिए स्टूडेंट, आइंस्टाइन का एक इक्वेशन तो ये है E equal to M C square. एक मिनट यहाँ देखिएगा, E equal to what, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन है, बच्चों को लगता है कि एम क्या है, तो यहाँ पे एम रेस्ट मास नहीं है, एम यहाँ पे इसका मास रिलेटिविस्टिक मास है। When particle moving with speed, अपना खुद का स्पीड से, ये वाला एम है इक्वल, तब वहाँ पे लिखा गया है E equal to M C square, correct? Equal to, या कह सकते हैं कि वहाँ पे जो उसका एक्चुअल ओरिजिनल मास है, ठीक है, उसके उस स्टेट के लिए, उस कंडीशन के लिए, करेक्ट। और one of the equation Einstein का है एम इक्वल टू एम, इसको प्रूफ करने का रिक्वायरमेंट नहीं है जनरली, इसको जब रेडियो एक्टिविटी पढ़ाते रहूँगा तो प्रूफ कर दूँगा, अभी राइट टाइम नहीं है। पी स्क्वायर सी स्क्वायर, ठीक है। तो वन ऑफ द इक्वेशन, अभी मेरे ऊपर ट्रस्ट कर लीजिए, ए भी एक इक्वेशन है, ए भी एक इक्वेशन है आइंस्टाइन का, ठीक है सर। तो ए भी इक्वेशन, ए भी इक्वेशन, इसका मतलब दिस इक्वल टू दिस होगा। तो बाद में रेडियो एक्टिविटी के टाइम पे एक्चुअली यहाँ से शुरू करूँगा और यहाँ पे आ जाऊँगा, प्रूफ कर दूँगा कि दोनों एक ही वैल्यू है, करेक्ट ना, सही है। तो क्या यस, तो यहाँ मान लेते हैं कि मेरा पार्टिकल फोटोन है, तो energy of photon equal to अगर लिखना चाहते हैं, अगर मेरा पार्टिकल फोटोन है तो energy of photon equal to M naught square, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगा, रेस्ट मास जीरो, तो ये वैल्यू हो जाएगा जीरो, और ए क्या रहेगा, ये ई स्क्वायर था, E square equal to P square C square, then energy of photon equal to क्या हो गया student, P into C, is it right. जहाँ पे पी था लीनियर मोमेंटम ऑफ पार्टिकल, तो linear momentum of photon equal to हो जाएगा एनर्जी ऑफ फोटोन और divided by C, is it right.
और energy of photon, then energy of photon क्या लिखते हैं, एच सी बाई लैम्डा और डिवाइड बाई सी। तो पहला तो हम लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग पर्पस के लिए इसका भी यूज करते रहेंगे, बट लास्ट में energy of photon, energy momentum of photon, momentum of photon equal to H by lambda. And it is very important to note that actual में इस इक्वेशन से ही इन्फ्लुएंस होकर आफ्टर 100 ईयर्स de Broglie ने अपना इक्वेशन दिया, H lambda equal to H by P, right. Original equation किसका था? आइंस्टाइन का। उसके 100 ईयर्स के बाद यहाँ से influence, okay photon moving with speed of light, इसका मतलब कोई भी पार्टिकल जिसका मास बहुत कम रहेगा और speed comparable to speed of light रहेगा तो उसमें ड्यूअल कैरेक्टर, उसमें वो वेव भी प्रोड्यूस कर सकता है। तो पार्टिकल कैरेक्टर भी हो सकता है और वेव कैरेक्टर भी हो सकता है। अगर फोटोन है तो इलेक्ट्रॉन भी हो सकता है, if electron moving with comparable to what, speed of light. For example first orbit में या सेकेंड ऑर्बिट में, फर्स्ट ऑर्बिट के हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के फर्स्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का स्पीड कितना रहता है, 2.18 बोर मॉडल में into ten to power six metre per second, और comparable to speed of light. तो वहाँ पे पार्टिकल भी ट्रीट होता है और वेव भी ट्रीट होता है। एक तो हो गया कि यहाँ से समझ में आ गया कि momentum of photon equal to आप डायरेक्टली क्या लिख सकते हैं, energy of photon by C. इसका भी प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए तो ए यूज करें या कभी ई यूज करें, दोनों डिफरेंट है या सेम ही है, यहाँ से ही तो ये आया है। और अगर यहाँ से नहीं समझना चाह रहे थे तो यहाँ से समझ पाते कैसे, M C square equal to लिखते हैं ना, energy of photon equal to according to relativistic mechanics, वो तो मेरा हम लोग का काम हो गया, बट यहाँ से भी हम लोग समझ सकते थे एच सी बाई लैम्डा और सी सी कैंसिल करते और एम इंटू सी क्या रहता, linear momentum, is it right, H by lambda. तो हर जगह से इसको प्रूफ कर पाते, बट मेरे काम का यहाँ पे ए इक्वेशन है और ए इक्वेशन है। और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये मिला कि कोई भी particle, if any particle moving with a speed of light, तो उसका आज के बाद रेस्ट मास कितना रहेगा, जीरो रहेगा। करेक्ट है, लिख लीजिए दिस वन। अच्छा, ये ए इक्वेशन, ए इक्वेशन तो हर पार्टिकल के लिए वैलिड है जिस पार्टिकल में स्पीड रहेगा। अरे डेरिवेशन है आइंस्टाइन का, इस डिडक्शन कहाँ से हुआ वो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता है, but a equation this is valid for all particle which are moving with a given speed. But अगर स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड रहेगा तो नहीं तो ए वैल्यू टेंडिंग टू जीरो रहेगा।
Yes sir.
क्योंकि यहाँ टेन, क्योंकि इसका स्क्वायर कर रहे थे तो और भी जीरो हो जाएगा। That's why one के रेस्पेक्ट में एक्स को नेगलेक्ट करते हैं, तब m equal to m naught. इसका मतलब जो रेस्ट में उसका मास है दस के जी, दस के जी पे बात करेंगे तो मास बहुत अगर मास अगर बहुत ज़्यादा रहेगा, उसका स्पीड ऑलमोस्ट लाइट के रेस्पेक्ट में बहुत लेस रहेगा, तो रेस्ट मास और उसका रिलेटिविस्टिक मास, मतलब जब पार्टिकल मोशन में दोनों ऑलमोस्ट इक्वल दिखता है। तो एक्ट, एक मिनट रुकना है। एक्चुअल में न्यूटोनिया के, न्यूटोनियन मैकेनिक्स में जो हम लोग न्यूटन का mechanics day to day life में जो देखते हैं, उसमें स्पीड बहुत ज़्यादा नहीं रहता है। मैक्सिमम हम लोग गाड़ी भी चलाएंगे तो कितना स्पीड से चलाते हैं, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर तो बहुत बड़ा स्पीड है ना। मैक्सिमम सिक्सटी सेवेंटी अगर आप चलाते भी हैं तो खाली ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तब उस समय, उस टाइम पे क्या बोलिएगा कि सर जब कार रेस्ट में है तब उसका मास, और जब मोशन में है तो थोड़ा चेंज होगा, लेकिन वो चेंज कितना है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है, आपका रेस्ट के बराबर ही रहेगा, करेक्ट। इसलिए इसको लिए अभी, इसके लिए अभी आप रट जाइए कि हाँ ऐसा कोई इक्वेशन होता है। ये कहाँ से आया, this one ए, ये तो आइंस्टाइन का डेरिवेशन है। और एक्चुअल में ए वैल्यू यहाँ से इसको अगर स्क्वायर करते हैं ई स्क्वायर, तो कितना रहेगा, M square C to four. इसी को उन्होंने इस फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया है। तो ये, ये तो ये तो पता है ना कि आइंस्टाइन का बहुत बड़ा इक्वेशन है, तो यही ए है, इसलिए ये कोई नया नहीं है। हम लोग जब रेडियो एक्टिविटी पढ़ाते रहेंगे तो याद दिलाइएगा, यहाँ से चलूँगा और यहाँ पे आ जाऊँगा, तब तो समझ में आ जाएगा कि this is equal to this one. ठीक है, ये नहीं चाहिए आपको ये सेकंड लिखे, लेकिन बस यहाँ पे लिखने से एक कॉन्फिडेंस से आया कि एटलीस्ट यहाँ पे एम not का वैल्यू जीरो कर दिए तो momentum of photon equal to A बोल सकते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग पर्पज के लिए, energy of photon divided by C. Lastly इतना सबको भूल जाइए, अब बस इतना याद रखिए, moment, linear momentum of photon equal to what, energy of photon by C या H by lambda, is it right. बाकी आपसे नहीं पूछा जाएगा। देखिए स्टूडेंट, आपको समझ, नहीं, वीडियो सही है, सही है। मान लेते हैं कि कभी थोड़ा इधर उधर होते हैं तो थोड़ा देर के लिए zoom up and zoom down हो जाता है। मान लेते हैं कि मेरा सरफेस परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग है, इसका मतलब जो भी लाइट का पार्टिकल सरफेस पे फॉल कर रहा है वो वहाँ पे ना ही उसको क्या किया है, ना ही यहाँ से ट्रांसमिट किया है और ना ही इस सरफेस ने एब्जॉर्ब किया है, राइट? तो परफेक्ट, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस का मतलब है कि जो भी फोटोन का पार्टिकल, और यहाँ पे it is very important to note that collision of photon, collision of photon with any surface is suppose to be elastic collision. Elastic collision का मतलब है कि जिस एंगल ऑफ इंसिडेंस से फॉल करेगा उसी एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अभी तो आप लोग रे ऑप्टिक्स पढ़ रहे हैं, रे ऑप्टिक्स किसका पढ़ते हैं? लाइट का पार्टिकल कैरेक्टर पढ़ते हैं, राइट? और इलास्टिक कोलिजन, और उसी में अगर वेव कैरेक्टर करेंगे तो वेव ऑप्टिक्स पढ़िएगा, करेक्ट? और अगर कंप्लीटली तो कम, सर कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग सरफेस का मतलब, कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग सरफेस का मतलब है कि जितना फोटोन यहाँ पे फॉल करेगा एक सेकेंड में, मान लेते हैं यूनिट टाइम में थाउजेंड फोटोन फॉल किया, थाउजेंड का थाउजेंड रिफ्लेक्ट होगा, तो सरफेस को बोलेंगे कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग, राइट?
Yes sir.
लेकिन अगर थाउजेंड फोटोन, मैं लिखवा दूंगा सब कुछ, अगर थाउजेंड फोटोन फॉल किया इस सरफेस पे और एट हंड्रेड ही रिफ्लेक्ट हुआ और टू हंड्रेड फोटोन, और सरफेस को मैं बनाया हूँ ओपेक सरफेस, ट्रांसमिट, ट्रांस, ट्रांसफर वाला, ट्रांसमिशन वाला सरफेस नहीं कि यहाँ से ट्रांसमिट कर जाएगा, ओपेक मतलब यहाँ पे या तो रिफ्लेक्ट करेगा नहीं तो सरफेस एब्जॉर्ब करेगा। कहने का सेंस है कि जो था आउट ऑफ थाउजेंड फोटोन अगर एट हंड्रेड फोटोन रिफ्लेक्ट किया तो टू हंड्रेड फोटोन को सरफेस ने एब्जॉर्ब कर लिया। मान लेते हैं कि उसका एनर्जी का पैकेट बस्ट हो गया और वो अपना एनर्जी सरफेस को दे दिया, is it right? तो क्या उस केस में इस सरफेस को कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग बोलेंगे?
No sir.
इसका मतलब वहाँ पे उस सरफेस का एब्जॉर्ब, उस सरफेस का एब्जॉर्प्टिव पावर भी रहेगा और रिफ्लेक्टिव पावर भी रहेगा, वो कंप्लीट, लेकिन कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग सरफेस नहीं रहेगा। तो अभी मैं सपोज कर रहा हूँ कि let us suppose surface is completely reflecting और सिर्फ एक फोटोन को लेकर काम कर रहे हैं, ओनली फॉर वन फोटोन, ठीक है।
Yes sir.
और ए फोटोन यहाँ से इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो भाई इससे कोलाइड करने के बाद, और बिल्कुल समझाने के लिए अभी मैं एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो ले रहा हूँ, समझे, इसको पार्टिकल मान लीजिए। तो आफ्टर कोलिजन, आफ्टर रिफ्लेक्शन, ये सेम, सेम स्पीड से वापस आएगा,
Yes sir.
तो इनिशियल मोमेंटम ऑफ फोटोन क्या रहेगा? इनिशियल मोमेंटम ऑफ फोटोन बोलिए, एनर्जी ऑफ फोटोन और divided by C I cap दे सकते हैं।
Yes sir.
अब फाइनल मोमेंटम ऑफ फोटोन, तो एनर्जी ऑफ फोटोन ईपी का मतलब मैं लिखूँगा एनर्जी ऑफ फोटोन, समझे, थोड़ा शॉर्टकट के लिए, divided by C minus I cap. Then change of momentum of photon कितना हो गया स्टूडेंट? ऑफ वन फोटोन पे पहले काम कीजिए। Change of momentum of photon equal to what? Two E P by C I cap. किसका मोमेंटम चेंज हुआ, सरफेस का या फोटोन का?
Photon.
Photon का। ओके, इसका मतलब है कि according to Newton second law of motion, it is very important to note that according to Newton second law of motion average force का फार्मूला क्या होता है? Change in momentum delta P by delta T, is it right?
Yes sir.
Instant, instantaneous force के लिए तो हम लोग भी जानते हैं D P by D T in, in the inertial frame, right? But अगर सर्टेन इंटरवल ऑफ टाइम में आपको समझाने के लिए इमेजिन कर रहे हैं तो average moment, average force equal to, किसी का डिस्टर्ब हो रहा है ऑडियो, बहुत इंपॉर्टेंट है, average force equal to delta P by delta T. But एक किस, तो एवरेज फोर्स किस पे है सर? जिसका मोमेंटम चेंज होगा। इसका मतलब यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, this is the average force on photon. Photon पे फोर्स लग रहा है एवरीवन, कौन लगा रहा है, किसके वजह से वो रिफ्लेक्ट किया? Due to surface, right?
Yes sir.
How much sir? Minus two E P by C I cap divided by delta T,
Yes sir.
Correct है? ओके, लेकिन let us suppose अगर क्वेश्चन उल्टा आ गया, find the force on the surface due to photon, find the force on the surface due to photon, तो क्या न्यूटन थर्ड लॉ से ये बात, ये कौन सा लॉ था? ये second law of motion, right? तो from Newton, from third law of motion, laws of motion क्या बोल सकते हैं? Force on surface, average force on surface due to photon Equal to two E P by C I cap, चलिए यहाँ तक आ जाइए, बाई डेल्टा टी, ओके हो गया।
Yes sir.
अब यहाँ पे, अ, यहाँ तक जो आपने आया है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ तक जो आपने आया है वो कितना फोटोन के वजह से, एक photon. But it is very important to note that अगर आपसे पूछा जाएगा कि फाइंड नेट फोर्स और यहाँ पे टोटल फोटोन, टोटल फो-, यहाँ देखना है, मान लेते हैं कि आपको अगर ए दिया हुआ है, it is very important to note that इस डेल्टा टी टाइम में अगर बहुत सारा फोटोन आ रहा है, टोटल फोटोन अगर एन यहाँ से रिफ्लेक्ट किया, total number of photon reflected, completely reflected from this given surface by making angle of incidence equal to 0 degree, और टोटल फोटोन एन है और कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, और अगर आपसे पूछा जाएगा total force on the surface due to all photon, तो क्या करना है सर, एक फोटोन का निकाल लिए तो बाकी इसमें एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, is it right?
Yes sir.
तो net force due to N photons equal to क्या हम लोग ये लिख सकते हैं, two E P by C into N by delta T I का, यहाँ तक, तक देखें तो ठीक है, जहाँ पे एन क्या है, total number of photons divide in given time delta T.
Yes sir.
और स्टूडेंट लास्ट में क्वेश्चन ए दिया जाएगा कि लेटेस्ट सपोज, यहाँ इसको हटाएँ, Question solve करने का सिर्फ तरीका भी बता रहे हैं।
Yes sir.
और ये अगर बोला हुआ है कि जितना भी फोटोन है वो सिर्फ इस एरिया पे ही फॉल कर रहा है यहाँ से, इसका मतलब total number of photon N in given time delta T only falling on this area, area A. तब पूछा जाएगा due to all photons, due to N photons, what is the pressure develop on the given surface. समझ गए मेरे क्वेश्चन को?
Yes sir.
Due to these all N photons in given time delta T, what is the pressure develop on the given surface. तो प्रेशर के लिए हम लोग क्या लिखते हैं बोलिए तो सर, प्रेशर इक्वल टू तो फोर्स, लेकिन कौन सा force? Force perpendicular to the surface and toward the surface.
Perpendicular.
Force perpendicular to the surface, away from the surface, तो उसको शियर स्ट्रेस बोलेंगे, राइट, या लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस बोलेंगे।
Yes sir.
Force perpendicular to the surface and toward the surface, that is called pressure on the surface. Okay,
Yes sir.
इसका मतलब है, बट मेरे केस में जो मैंने आपके सामने डायग्राम बनाया है, बहुत सिंपलेस्ट डायग्राम बनाया, कोई भी एंगल थीटा नहीं लिया है। तो जो मेरा एंगल यहाँ पे जो दिया हुआ है, इट इज वेरी, यहाँ देखिएगा, तो मेरा यहाँ पे जो भी फोर्स लग रहा था वो बिल्कुल सरफेस पे परपेंडिकुलर है, टुवर्ड द सरफेस है। तो क्या हम लोग ये कर सकते हैं, नेट फोर्स का मैग्नीट्यूड और डिवाइडेड बाय एरिया,
Yes sir.
करेक्ट है ना? इसका मतलब sir two E P by C into N और divided by delta T N two A, is it right? हाँ हाँ हाँ, तो मैं यही लिखा हूँ, on photon due to surface, और उसके बाद न्यूटन थर्ड लॉ लगाया कि जितना फोटोन पे सरफेस फोर्स लगाएगा उतना ही सरफेस पे फोटोन लगाएगा, करेक्ट? क्यों नहीं, एक मिनट एक मिनट, ये जब F equal to D P by D T लिखते हैं, राइट, करेक्ट ना? तो यहाँ पे फार्मूला यही था ना इनर्शियल फ्रेम के लिए, Newton second law of motion. लीजिए, change of momentum with respect to time equal to F external.
Yes sir.
तो एफ, एफ एक्सटर्नल, ये एफ एक्सटर्नल किस पे लगेगा सर?
Photon.
सिस्टम पे, राइट? ये जो फोर्स लगेगा वो किस पे लगेगा? सिस्टम पे। किस, कौन सा सिस्टम पे? जिसका मोमेंटम चेंज हो रहा है, राइट?
Yes sir.
कौन लगाएगा? External agent, right? तो इस केस में हम, हम मेरा मोमेंटम किसका चेंज हो रहा है? सरफेस का हम लोग पहले देख रहे थे या मो-, फोटोन का मोमेंटम चेंज देखे?
Photon का।
तो मो-, मोमेंटम चेंज फोटोन का ले, ले रहे हैं तो फोर्स भी तो उसी पे लगेगा और उसके लिए एक्सटर्नल एजेंट सरफेस रहेगा, ये राइट?
Yes sir.
चलिए यहाँ तक समझ में आ गया, इसको मैं हटाऊंगा।
Yes sir.
This is the last part of photo electric effect, लेकिन इसमें टाइम लगेगा। और साथ में एच सी वर्मा का मैं एक एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव से लेकर सब्जेक्टिव तक सॉल्व करके ही आगे बढ़ूंगा। और photo electric effect के बाद ड्यू टू फर्स्ट टर्म मैं यहाँ पे भी इलेक्ट्रोडायनेमिक्स ही कंटिन्यू करते रहूँगा, ठीक है एवरीवन। मॉडर्न फिजिक्स बहुत छोटा टॉपिक है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन एक बार पढ़ा देंगे तो यहाँ से क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं, इस बात के लिए श्योर शॉट है। चलिए यहाँ देखिए, कैपिटल एन है total number of photons in given time delta T. Capital N है टोटल नंबर ऑफ फोटोन, देखिए ना यहाँ से समझ में आ जाएगा। अब क्वेश्चन जो आपके सेट किया जाएगा स्टूडेंट, तो उसमें दिया रहेगा intensity of light, intensity of light, जो लाइट का फ्लक्स इस सरफेस पे फॉल कर रहा है, जो लाइट परपेंडिकुलरली इस सरफेस पे जो फॉल कर रहा है, कोई एंगल बनाकर नहीं, परपेंडिकुलरली, राइट, उसका इंटेंसिटी ऑफ लाइट दिया रहेगा। तो इंटेंसिटी ऑफ लाइट का फार्मूला क्या है? तो सर इंटेंसिटी ऑफ लाइट का यहाँ देखिएगा, इंटेंसिटी का तो फार्मूला है, बोलिए, टोटल एनर्जी डिवाइड बाय, यही है ना,
Yes sir.
Total energy. तो भाई total energy in this delta T time on this surface, तो ई टी इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, intensity of light delta T into A.
Yes sir.
तो ये क्या है बोलिए सर, टोटल एनर्जी किस पे, ऑन सरफेस ए, कितना टाइम में, डेल्टा टी टाइम में,
Yes sir.
बोलना है भाई, ये क्या इसको लिख सकते हैं ऐसे, Total energy equal to, due to this intensity of light, total energy on this given surface area A equal to sir I delta T into A कर दीजिए अकॉर्डिंग टू दिस फार्मूला।
Yes sir.
और some it is very important to note that sometimes power दिया रहेगा, जो लाइट का सोर्स जिसकी वजह से लाइट जा रहा है उसका पावर दिया रह सकता है, तो वहाँ पे हम लोग बाद में देख लेंगे, करेक्ट। तो न-, total number of photons in this given interval of time के लिए क्या लिख सकते हैं, according to quantization of light, quantization of energy, total energy by energy of photon, लिख सकते हैं ना। और इसका भी वैल्यू कितना, I delta T A by energy of photon, is it right?
Yes sir.
तो एन के बदले ए पुट कीजिए वहां पे, put the value of N, कितना आता है? तो pressure developed equal to how much, two E P by C, और एन के बदले कितना पुट करें, I delta T A, ठीक है,
Yes sir.
और सी डेल्टा टी ए, और divide by energy of photon ना,
Yes sir.
Energy of photon energy of photon आपस में cancel, delta T delta T आपस में कैंसिल, ए और ए भी आपस में कैंसिल, तो टोटल प्रेशर कितना रहा,
Two I by C.
Two I by C. किसी को यहाँ पर डाउट?
No sir.
तो sir direct two I by C लिख देते, इतना से बच जाते हैं। तो एक बार डिराइव करके आपके सामने प्रूफ कर दिए, बाद में इतना तो याद रहेगा कि कोई भी लाइट अगर किसी सरफेस पे परपेंडिकुलरली फॉल कर रहा है, एंगल ऑफ इंसिडेंट जीरो बनाकर, और अगर सरफेस कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग है तो प्रेशर रहेगा two I by C, where I is the intensity of light, is it right?
Yes sir.
चलिए यहाँ तक आ जाइए, हो गया ना।
Yes sir.
यहाँ तक समझने में कोई problem? Pressure, pressure equal to, ये प्रेशर लिखिएगा नहीं तो मोमेंटम मत समझ लीजिएगा। This is pressure, किस पे प्रेशर? सरफेस पे। किसके वजह से? फोटोन के फोर्स लगाने की वजह से, राइट।
Yes sir.
इसको हटाएं everyone.
Yes sir.
If surface is completely absorbing, मतलब यहाँ से रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, जो आएगा वो हंड्रेड परसेंट एब्जॉर्ब हो जाएगा। और ए मेरा axis for sake the sake of simplicity, मतलब चीज़ों को समझने के लिए, तो क्या मुझे इस पूरे, और यहाँ पे intensity of light is again A, और surface area, intensity of light is I और सरफेस एरिया ए, तो क्या यहाँ पे pressure develop on the surface derive कर सकते हैं आप लोग? कोशिश कीजिए।
बोलिए student. Yes, answer is I by C. Final momentum अब फोटोन का रहेगा या फोटोन एब्जॉर्ब हो गया,
Yes sir. Zero होगा final.
तो फाइनल मोमेंटम कितना रहेगा? जीरो।
Yes sir.
तो change, change in momentum due to one photon minus E P by zero, क्या है zero minus E P by C into I कर दें, final minus initial change, but this is the change of momentum due to one photon. यहाँ पे ही क्या कर लें, total change of momentum due to all photon,
Yes sir.
Change of momentum of the system, change of momentum of the system एक साथ कर लें क्या यहाँ पे सर, यहाँ से ही चल सकते हैं, एन डेल्टा पी कर दीजिए, करेक्ट। तो ये क्या रहेगा, change of momentum of whole system, जिसमें टोटल नंबर ऑफ फोटोन का साथ एक साथ ले रहा हूँ, राइट।
Yes sir.
तो N minus E P by C I, इसका मतलब है कि average force exerted on the system, system में मेरा टोटल नंबर ऑफ फोटोन्स है, ड्यू टू सरफेस, क्या लिखेंगे, delta P by delta T, is it right.
Yes sir.
ये क्या है? Force on all photons due to surface. यहाँ पे लिख लीजिएगा, जगह नहीं है। Force on all, all photon क्यों कर रहे हैं? क्योंकि चेंज, मोमेंटम का चेंज मैं सारे फोटोन का एक साथ कंसीडर कर लिया, राइट? ऐसे भी बना सकते हैं, एक ही बात है। तो force on all photons due to surface, तो न्यूटन्स थर्ड लॉ से force on the surface due to all photons equal to क्या ऐसे लिख सकते हैं, minus delta P by delta T, is it right? और जब माइनस से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये माइनस वाला माइनस माइनस बिकम्स प्लस हो जाएगा,
Yes sir.
और कितना हो जाएगा N E P by C delta T. यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? और एन के बदले ए वैल्यू पुट कर सकते हैं, I A delta T by energy of photon, energy of photon by C delta T. आप लोग समझ गए कि मैंने एन के बदले ए क्यों पुट कर दिया?
Yes sir.
कहाँ से पुट किया? Total energy divided by energy of one photon, right? Total energy in delta T, delta T time, total energy in just अभी बताए थे ना इंटेंसिटी से हम लोग ये फार्मूला लाए थे नंबर ऑफ फोटोन निकालने के लिए।
Yes sir.
Okay, और ईपी और ईपी आपस में क्या हो जाएगा? कैंसिल। तो समटाइम्स लैम्डा ऑफ फोटोन नहीं भी दिया रह सकता है, तो इस टाइम पे वेट नहीं करना कि लैम्डा ऑफ फोटोन तो दिया हुआ नहीं है, प्रेशर कैसे निकलेगा, because ultimately last में जाकर तो कैंसिल हो जा रहा है ना energy of photon, energy of photon. हो सकता है इंटेंसिटी ऑफ लाइट ही दिया रहे, राइट?
Yes sir.
और delta T delta T cancel हो गया, बचा क्या? I A by C, but A क्या है? Net force on the surface, is it right?
Yes sir.
तो प्रेशर क्या हो जाएगा स्टूडेंट? तो सर प्रेशर हो जाएगा फोर्स बाई एरिया, तो आई ए बाई फोर्स का मैग्नीट्यूड बाई एरिया, सी और डिवाइड बाई एरिया, एरिया ये आपस में कैंसिल, तो correct answer is what? I by C, is it right?
Yes sir.
यहाँ तक समझने किसी को प्रॉब्लम? लिख लीजिए।
अब तो याद ही हो गया ना कि टू आई बाई सी या आई आई बाई सी रहेगा। तो अब सर इसे, हाँ इसमें अलग क्वेश्चन, इस, इस टाइप का जो क्वेश्चन आएगा तो देखिए एक्सप्रेशन हर टाइम पे फार्मूला नहीं बना सकते हैं, बट कॉन्सेप्ट तो याद पता हो गया कि कैसे प्रोसीड करना है। तो हम लोग अगर इसको याद रखेंगे, अगर एडवांस में इस टाइप का लेवल का क्वेश्चन अगर आ गया या एच सी वर्मा में भी है, डोंट वरी, तो वहाँ पे भाई आपको बनाना पड़ेगा। कितना रटिएगा प्रॉब्लम को फार्मूला बनाकर, राइट? ये कोई फार्मूला है या it is kind of solving the problem? Formula तो यहाँ पे था delta P by delta T, change in momentum divide by time taken, is it right? तो ये फार्मूला तो पहले से ही मैं जानता था, मैं कहीं पे फ-, फार्मूला को रटते हुए आया या उसको डिराइव कर लिया। और आपको लग रहा है कि सर इतना स्लो है, इतना स्लो नहीं था, आपको समझा रहा हूँ इसलिए इतना स्लो था। अगर मुझे करना रहता तो ये दो सेकंड, दो मिनट के अंदर सब कुछ हो जाता, राइट? इफ आपके लिए फर्स्ट टाइम है इसलिए मैं आपके साथ चल रहा हूँ। तो इसमें कोई फर्म, हाँ लास्टली क्या होता है बन, प्रॉब्लम बनाते बनाते कि सर ये तो जनरलाइज नहीं हुआ, इज इट कंपलसरी कि angle of incidence is zero degree, it is not compulsory. तो बाद में एक प्रॉब्लम ले लेंगे जिसमें एंगल थीटा रहेगा, और थीटा को तो फिर वैरी कर सकते हैं ना जीरो और नाइन्टी,
Yes sir.
तो उसको जनरलाइज कर लेंगे, उसको शॉर्ट नोट्स में रख लीजिएगा, राइट? बट इस टाइप, इस टाइप का कुछ भी दूसरा प्रॉब्लम रहेगा तो वहाँ पे एग्जाम हॉल में अपना दिमाग लेकर बैठना है सबको। समटाइम्स ऐसा होता है कि छोटा-छोटा बात मिलाकर एक मिक्स क्वेश्चन किया जाएगा, मैकेनिक्स और मॉडर्न, मैकेनिक्स और हीट, तो वहाँ पे छोटा-छोटा बात मिलाकर बन जाएगा, जो कि जेई का तरीका है एडवांस का। इसको हटाया जाए एवरीवन,
Yes sir.
ये तो आप लोग को डिराइव करना था। यहाँ देखिए, हाँ एक मिनट रुकिए स्टूडेंट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हाँ बोलिए तो।
तो प्रेशर तो स्केलर को ये यहाँ पे गॉस थ्योरम वाला एरिया नहीं है। प्रेशर के लिए तो हम लोग प्रेशर ऑलमोस्ट स्केलर क्वांटिटी हो गया ना। नहीं, प्रेशर के लिए ऑलवेज हम लोग magnitude, magnitude of force by area लेते हैं। Magnitude of perpendicular force, magnitude of कौन सा कंपोनेंट, फोर्स का perpendicular component toward the surface. तो उसमें एरिया वो तो पहले से ही पता है कि फोर्स टुवर्ड द सरफेस लगता है, right?
Yes.
Away from the surface या टुवर्ड सरफेस पे लग रहा है या सरफेस लगा रहा है। फोर्स का फीलिंग कहाँ पे, सरफेस पे होता है ना। फोर्स का फीलिंग यहाँ पे सरफेस पे रहेगा, इस सरफेस पे रहेगा, करेक्ट।
Yes.
और ये पहले से ही पता है कि वो फोर्स किसके वजह से जनरेट होगा, वो जो प्रेशर, सॉरी ये प्रेशर किसके वजह से जनरेट होगा, ड्यू टू फोर्स। लेकिन कौन सा force, towards and perpendicular component. हो गया ना। अब यहाँ देखिए सर स्टूडेंट, डायग्राम बनाइए और मैं एक ऐसा सरफेस का इमेजिन कर रहा हूँ, हालाँकि हीट ट्रांसफर में रहता इसमें एक और चीज़ ऐड करता, बट मेरा सरफेस ओपेक सरफेस है। क्या स्पेलिंग है ओपेक का? ओ पी ना,
Yes. O P A Q
Q E opaque surface है। इसका मतलब यहाँ से लाइट ट्रांसमिट नहीं करेगा, करेक्ट? तो मैक्सिमम क्या हो सकता है, या तो रिफ्लेक्ट करेगा नहीं तो एब्जॉर्ब करेगा, राइट? लेकिन समटाइम्स एक ऐसा भी सरफेस रहता जो ट्रांसपेरेंट है, तब यहाँ पे, यहाँ देखिए ट्रांसपेरेंट सरफेस में क्या है, इज इट कंपलसरी कि सारा लाइट ट्रांसफ़र हो जाता है? मान लेते हैं कि आपके घर के यहाँ जो ग्ला-, ग्लास का विंडो है और सनलाइट आ रहा है, तो अगर वो एब-, आपका ग्लास एब्जॉर्प्टिंग पावर नहीं रखता तो उस ग्लास को गर्म नहीं होना चाहिए था, राइट? मेरे बात को समझे?
Yes.
अगर वो एब-, एनर्जी को एब्जॉर्ब नहीं करता तो गर्म हीटेड नहीं होना चाहिए था, बट हीटेड हो जाता है। और वहाँ से थोड़ा सा अगर ग्लास ट्रांसपेरेंट ग्लास है तो बाहर सनलाइट थोड़ा रूम के अंदर भी आ जाता है, राइट? इसका मतलब है कि ट्रांसपेरेंट केस में क्या-क्या होता है सर, रिफ्लेक्ट भी करता है, सनलाइट जो आता है उसमें रिफ्लेक्ट भी किया, कुछ ट्रांसमिट भी कर जाएगा और कुछ एब्जॉर्ब भी हो सकता है। इसका मतलब इसमें तीनों काम होता है। अगर ट्रांसपेरेंट रहेगा तो इन जनरल रियलिटी में ये एब्जॉर्ब भी करता है एनर्जी को, लाइट एनर्जी को रिफ्लेक्ट भी करता है, कंप्लीटली ट्रांसपेरेंट रहेगा फिर भी वहाँ से रिफ्लेक्ट होता है, ठीक है, रियलिटी में, और ट्रांसमिट भी करता है। बट मैंने अपने केस में क्या मान लिया, मैं जानबूझ के इसका सिल्वरिंग कर दिया, राइट, दैट्स वाई कि इसका इसको ओपेक सरफेस बना दिया, तो अब क्या नहीं हो सकता है, ट्रांसमिट नहीं करेगा। एन आर क्या है, total number of photons reflected, N क्या है, total number of photon incident, और एन ए है total number of photon absorbed. Then reflecting power, तो रिफ्लेक्टिंग पावर क्या रहेगा एवरीवन, रिफ्लेक्टिंग पावर होगा number of photons, total number of photons reflected divide by total number of photons incident, right.
Number of photons reflected divided by number of photons
Incident.
incident. और एब्जॉर्प्टिंग पावर क्या रहेगा? एन ए बाई एन। और मेरे केस में ट्रांसमिटिंग पावर क्या रहेगा sir? Zero, T equal to zero, right?
Yes sir.
क्योंकि ट्रांसफर तो आपने सरफेस को ओपेक बना दिया, तो R plus A equal to one लिख सकते हैं। इन दोनों को जोड़िएगा तो वन मिल जाएगा, right? R plus A equal to one, हाँ ना बोलिए भाई, इसी पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
Yes sir.
तो अगर रिफ्लेक्टिंग पावर दे देंगे तो क्या एब्जॉर्प्टिंग पावर निकाल लीजिएगा इस फार्मूला से? और अगर आर का वैल्यू वन तो ए का वैल्यू जीरो, तो आर का वैल्यू वन का मतलब perfectly reflecting, right? Completely reflecting, partial या कंप्लीटली।
Completely.
अगर ए का वैल्यू वन दे देंगे then completely absorpting, correct?
Yes sir.
हो गया, हटाएँ,
Yes sir.
लिखिए।
Sir N R plus N A N कैसे हुआ? N R plus N A N कैसे हुआ?
टोटल हंड्रेड पार्टिकल्स आ रहा था, उसमें से सेवेंटी रिफ्लेक्ट कर गया और थर्टी एब्जॉर्ब हो गया, तो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस थोड़े हुआ, तो N R plus N A equal to N नहीं रहेगा।
Yes sir. Yes sir.
इसको हटाएँ।
Yes sir.
Light perpendicularly fall on this surface, ये मेरे क्वेश्चन में है, लिख लीजिए। Light perpendicularly fall on this surface, correct, whose intensity of is I and this surface area is A and R is the reflecting power.
and R not equal to 1 and R not equal to 0। इसका मतलब आर का वैल्यू मैं कहाँ से कहाँ के बीच में ले रहा हूँ, 0 से। यस, तो मुझे चाहिए find pressure on the surface in terms of I, A and R. और अगर सी का भी रिक्वायरमेंट हो तो ले लीजिएगा। और ये आपके लिए प्रॉब्लम है, और मान लीजिए कि इस प्रॉब्लम में आपको मैं 5 मिनट दिया, सॉल्व कीजिए, ट्राई करेंगे।
Yes sir.
तो स्टूडेंट एक बार फिर से इस सॉल्यूशन को समझा रहा हूँ, और आप बोर हो रहे हैं फिर भी सुनिएगा क्योंकि मैं वीडियो को पॉज कर दिया था। आप हाँ रुकिए शुभांकर, ए, हाँ हाँ क्या, हाँ बोलिए तो, बोलिए बोलिए। अच्छा आप डिस्कनेक्ट, डिस्कनेक्ट हो गए थे क्या? नहीं, मैं दो, आपको दोबारा समझाता हूँ। यहाँ देखिए, force, force on the surface due to reflection, क्या ये लिख सकते हैं two E P by C delta T N R I. अब force on the surface due to absorption E P by C delta T N A into I लिख सकते हैं एब्जॉर्प्शन के लिए, राइट। तो टोटल फोर्स क्या रहेगा, दिस प्लस दिस, इन दोनों को ऐड कर दे। ये तो पहले, पहले एग्जाम्पल बनाए थे, ये दूसरे एग्जाम्पल बनाए थे। अब यहाँ पे एन आर के बदले क्या लिख सकते हैं, टू are into ए, इस फार्मूला से N by N R, sorry N R by N, तो N R equal to R into N. इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो E P by C, E P by C into delta T common ले लेंगे। इसको मैंने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे क्या रहेगा, two R N plus A, A N, number of photon absorb equal to N, उसको एन ए, तो एन ए इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, ए इंटू एन। दोनों में कॉमन क्या है, तो यहाँ पे ए के बदले वन माइनस are लिख सकते हैं, because R plus A equal to one. अब यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो कितना बचेगा, E P by C delta T into N one plus R I. N क्या था, total number, number of photon incident, तो total number of photon incident equal to total energy by energy of photon.
Yes sir.
और टोटल एनर्जी क्या लिख सकते हैं, intensity into area into delta T. Total energy in given time delta T on given surface area equal to होगा I A delta T, is it right. तो एन के बदले मैंने ए पुट कर दिया, ई पी और ई पी आपस में कैंसिल, तो कट कुट के कितना आया, I A by C one plus R into I. This is the net force on the surface due to combine effect reflection and absorption. तो प्रेशर इक्वल टू फोर्स का magnitude by area, area area cancel, तो बचेगा कितना, I by C into one plus R, is it right.
Yes sir.
अब यहाँ पे this is more generalise, R का वैल्यू जीरो तो वैल्यू कितना आई बाई सी, मतलब आर का वैल्यू जीरो मतलब कंप्लीटली एब्जॉर्प्टिंग, जो कि हम लोग इससे पहले का प्रॉब्लम किए हैं। और आर का वैल्यू वन इससे पहले के पहले में किए थे two I by C, is it right?
Yes sir.
तो sir this one is more generalise, इसमें दोनों काम हो गया। ये अगर मैं सॉल्व कर लेता तो पहला प्रॉब्लम भी बन जाता और दूसरा भी बन जाता, राइट? लेकिन इसको सर और भी जनरलाइज करने के लिए काम करेंगे। बोलिए, अभी हम लोग इसमें स्पेशल केस लेके चल रहे हैं, इसमें all the time angle of incidence कितना लिए हुए हैं, जीरो डिग्री, राइट?
Yes sir.
अब नेक्स्ट क्लास में लूँगा कि अगर लाइट मेरा थीटा एंगल बना के आता है, करेक्ट, इसके लिए सॉल्व करेंगे, ठीक है ना।
Yes sir.
तो आज के लिए इतना ही रहने दीजिए।